हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है my KC point में। फ्रेंड्स, आज है 16 जनवरी और 16 जनवरी से जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस बनेंगे उन सभी को इसमें डिस्कस करेंगे। तो पहला प्रश्न है, भारतीय थल सेना दिवस कब मनाया गया है? इसका राइट आंसर है डी, हाल ही में 15 जनवरी को राष्ट्रीय थल दिवस को मनाया गया है। भारत में 15 जनवरी को थल सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिवस के अवसर पर देश की रक्षा में कार्यरत तथा शहीद जवानों के योगदान के प्रति सम्मानित करने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है। फ्रेंड्स, इसमें बात किया गया है इंडियन आर्मी की, तो इंडियन आर्मी की स्थापना 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे ईस्वी को हुई थी और इसकी मुख्यालय है नई दिल्ली और नए थल सेना अध्यक्ष है जनरल मनोज मुकुंद नरवणे और चीफ ऑफ डिफेंस कौन है, तो अर्थात सीडीएस के जो हेड हैं वो कौन है, बिपिन रावत। और नए उप सेना प्रमुख हैं एस के सैनी और वायुसेना के अध्यक्ष हैं आर के एस भदौरिया और नौसेना के अध्यक्ष हैं करमबीर सिंह। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न दिए गए हैं सभी प्रश्न से जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बन सकते हैं सभी फैक्ट को भी दिया गया है जो कि आपके एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारतीय वायुसेना के लिए 83 तेजस लड़ाकू विमानों की खरीद के, के लिए किसके साथ अड़तालीस हजार करोड़ रुपए का समझौता किया है? इसका राइट आंसर है बी, एच ए एल हेल के साथ यह समझौता किया गया है। भारतीय वायुसेना के लिए 83 हल्के लड़ाकू विमान तेजस की खरीद को मंजूरी दे दी गई है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड अर्थात एच ए एल से लगभग अड़तालीस हजार करोड़ रुपए की लागत से ये विमान खरीदे जाएंगे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में नई दिल्ली में हुई बैठक में विमान खरीद को अनुमति दी गई है। और चीन के साथ बढ़ते तनाव के कारण भारतीय सेना की ताकत को बढ़ावा देने के लिए लड़ाकू विमानों की खरीद की गई है। बात किया गया इसमें एच ए एल की, तो इसका फुल फॉर्म होता है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। इसकी स्थापना 23 दिसंबर 1940 ईस्वी को हुई थी और इसके मुख्यालय है बेंगलुरु। इसके चेयरमैन है आर माधवन। नेक्स्ट प्रश्न है, नीति आयोग ने किसके साथ मिलकर वोमेन इंटर्नशिप प्लेटफॉर्म लॉन्च करने की साझेदारी की है? इसका हमारा राइट आंसर है ए, फ्लिपकार्ट के साथ इस साझेदारी को किया गया है। नीति आयोग और फ्लिपकार्ट ने एक महिला उद्यमिता प्लेटफॉर्म लॉन्च करने के लिए हाथ मिलाया है। बात हुआ इसमें नीति आयोग की, तो नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015 ईस्वी में हुई है और इसके मुख्यालय है नई दिल्ली और इसके अध्यक्ष हैं नरेंद्र मोदी और इसके उपाध्यक्ष हैं राजीव कुमार और सीईओ हैं अमिताभ कांत। इसके साथ ही इसमें बात किया गया है फ्लिपकार्ट का भी, तो फ्लिपकार्ट भारत की ई कॉमर्स कंपनी है और इसके पेरेंट कंपनी वॉलमार्ट है और इसकी स्थापना 2007 में हुई थी और इसकी मुख्यालय है बेंगलुरु कर्नाटक में और इसके सीईओ हैं कल्याण कृष्णमूर्ति। और फ्लिपकार्ट के मालिक कौन है? तो सचिन बंसल और बिनी बंसल, ये दो फ्लिपकार्ट के मालिक हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न है, किस राज्य की सरकार ने एक लाख तक टैक्स वाले व्यापारियों के लिए टाइम सेटलमेंट योजना को शुरू किया है? इसका हमारा राइट आंसर है डी पंजाब। पंजाब राज्य की सरकार ने एक लाख तक टैक्स वाले व्यापारियों के लिए टाइम सेटलमेंट योजना को शुरू किया है। पंजाब कैबिनेट की बैठक में एक और अहम फैसला लेते हुए फर्म के लिए वन टाइम सेटलमेंट स्कीम को मंजूरी दे दी गई है। इस योजना के तहत एक लाख रुपए तक टैक्स वाले व्यापारी को न तो ब्याज देना होगा और न ही जुर्माना देना होगा और टैक्स में नब्बे फीसदी तक की छूट मिलेगी। बात किया गया इसमें पंजाब राज्य की, तो पंजाब की राजधानी है चंडीगढ़। पंजाब की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी को हुई थी और मुख्यमंत्री हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह जो कि कांग्रेस पार्टी से हैं और गवर्नर है वीरेंद्र पाल सिंह बदनौर। और इसके तीन पड़ोसी राज्य हैं राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और इसके एक पड़ोसी देश भी है जो कि है पाकिस्तान। इसके मुख्य न्यायाधीश है रविशंकर झा और लोकसभा सीट है तेरह, राज्यसभा सीट है सात और विधानसभा सीट है एक सौ सत्रह। नेक्स्ट प्रश्न है, किसने भारतीय सेना के साथ मिलकर भारत की पहली स्वदेशी मशीन पिस्टल ए एस एम आई को विकसित किया है? इसका राइट आंसर है ए, डीआरडीओ के द्वारा पहली स्वदेशी मशीन पिस्टल ए एस एम आई को विकसित किया गया है। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने भारतीय सेना के साथ मिलकर भारत की पहली स्वदेशी मशीन पिस्टल ए एस एम आई विकसित की है। स्वदेशी रूप से विकसित यह मशीन पिस्टल रक्षा बलों द्वारा इस्तेमाल की जा रही है। बात किया गया इसमें डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ का फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation, जिसे हिंदी में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन कहा जाता है। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में हुई है और डीआरडीओ की मुख्यालय है नई दिल्ली और इसके अध्यक्ष हैं जी सतीश रेड्डी। नेक्स्ट प्रश्न है, चौदह फरवरी से किस राज्य का प्रमुख त्योहार पोंगल शुरू हुआ है? तो इसका हमारा राइट आंसर है डी तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य में चौदह फरवरी से प्रमुख त्योहार पोंगल शुरू हुआ है। भारत के अनेक राज्यों में मकर संक्रांति को अलग-अलग रूपों में मनाया जाने की परंपरा है और दक्षिण भारत के राज्य केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश में इस पर्व को पोंगल के नाम से जाना जाता है। दक्षिण भारत में धान की फसल समेटने के लिए लोग खुशी प्रकट करते हैं और नई फसल के अच्छे होने की भगवान से प्रार्थना करते हैं।
तमिल के लोग इस त्यौहार को चार दिन तक मनाते हैं। इस बार यह त्यौहार 14 जनवरी से शुरू होगा और 17 जनवरी तक चलेगा। इसमें बात किया गया है तमिलनाडु राज्य की, तो इसकी राजधानी है चेन्नई और मुख्यमंत्री हैं के पलानी स्वामी और गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित। इसके मुख्य न्यायाधीश है संजीव बनर्जी और तीन पड़ोसी राज्य है केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। और लोकसभा सीट है 39, राज्यसभा सीट है 18 और विधानसभा सीट है 234। और अन्य राज्य के जो त्यौहार हैं, जैसे केरल का प्रमुख त्यौहार है ओनम, असम का प्रमुख त्यौहार है बिहू, पंजाब का मुख्य त्यौहार है बैसाखी। इस तरह से सभी प्रमुख त्योहारों को मनाया जाता है। बात करें बिहार की, तो बिहार का प्रमुख त्यौहार है छठ पूजा। उसी तरह से तमिलनाडु का प्रमुख त्यौहार है कौन सी है, तो पोंगल, जो कि अभी 14 जनवरी से लेकर 17 जनवरी तक चलेगा। नेक्स्ट प्रश्न है, इंटेल कंपनी के नए सीईओ कौन बने हैं? इसका राइट आंसर है B Pat Gelsinger Intel company के नए सीईओ बने हैं। पैट जेलसिंगर बॉब स्वेन की जगह लेंगे। बात किया गया है इंटेल की, तो इंटेल अमेरिका की बहुराष्ट्रीय टेक्नोलॉजी कंपनी है। इसकी स्थापना 18 जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी को हुई थी और इसके मुख्यालय है कैलिफोर्निया। इसके अध्यक्ष हैं ओमर इसराक और सीईओ हैं पैट जेलसिंगर, जो कि हाल ही में सीईओ बने हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, किस देश की space agency JAXA H three rocket को लॉन्च करेगी? इसका राइट आंसर है ए जापान। जापान देश space agency JAXA H three rocket को लॉन्च करने वाली है। हाल ही में जापान की अंतरिक्ष एजेंसी जेक्स ने एच थ्री रॉकेट लॉन्च करने की घोषणा कर दी है। बात किया गया जे ए एक्स ए की, तो ए जापान की स्पेस एजेंसी का नाम है। इसका फुल फॉर्म होता है जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी और इसकी स्थापना 1 अक्टूबर 2003 ईस्वी में हुई थी और इसके मुख्यालय है टोक्यो, जो कि जापान देश में है। इसके अध्यक्ष हैं हिरोशी यामाकावा। और बात किया गया इसमें जापान की, तो जापान एशिया महाद्वीप में स्थित है। जापान की राजधानी है टोक्यो और करेंसी है जापानी एन। प्रधानमंत्री हैं योशिहिदे सुगा। नेक्स्ट प्रश्न है, अमेरिका के इतिहास में कौन पहले ऐसे राष्ट्रपति बन गया है जिनके खिलाफ एक ही कार्यकाल में दो बार महाभियोग प्रस्ताव पारित किया गया है? इसका राइट आंसर है A Donald Trump. Donald Trump America के इतिहास में ऐसे राष्ट्रपति बन गए हैं जिनके खिलाफ एक ही कार्यकाल में दो बार महाभियोग लगाया जा चुका है। अमेरिकी राष्ट्रपति पर महाभियोग की जानकारी को पहले ले लेते हैं। अमेरिकी संविधान का 25वां संशोधन उपराष्ट्रपति को ये अधिकार देता है कि यदि राष्ट्रपति अपने कर्तव्य और उत्तरदायित्वों का निर्वहन करने में नाकाम रहता है तो वे कैबिनेट की मंजूरी और सदन के दो तिहाई बहुमत के साथ राष्ट्रपति को पद से हटाकर सत्ता अपने हाथों में ले सकता है। और भारतीय राष्ट्रपति पर महाभियोग क्यों लगाया जाता है? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 61 में राष्ट्रपति पर महाभियोग के बारे में बताया गया है और अब तक भारत में किसी भी राष्ट्रपति पर महाभियोग नहीं लगाया गया है। प्रश्न है, कायाकल्प पुरस्कार 2019-20 से किसे सम्मानित किया गया है? इसका हमारा राइट आंसर है सी, एम्स भुवनेश्वर को कायाकल्प पुरस्कार 2019-20 से सम्मानित किया गया है। कायाकल्प पुरस्कार की शुरुआत वर्ष 2015 में हुई थी और कायाकल्प पुरस्कार अपशिष्ट प्रबंधन, अस्पताल का रखरखाव, स्वच्छता, संक्रमण नियंत्रण, स्वच्छता को बढ़ावा देने के आधार पर दिया जाता है। भुवनेश्वर स्थित अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स ने तीसरी बार कायाकल्प पुरस्कार योजना को जीतकर स्वच्छता, स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए कायाकल्प पुरस्कार जीता है। इस संस्थान को लगातार तीसरे वर्ष स्वच्छता के लिए बी श्रेणी के तहत सर्वश्रेष्ठ केंद्रीय सरकारी अस्पताल के रूप में चुना गया है। हाल ही में किर्गिस्तान के राष्ट्रपति पद का चुनाव किसने जीता है? इसका हमारा राइट आंसर है ए, सदर जापारोवा। हाल ही में किर्गिस्तान के राष्ट्रपति चुनाव को जीता है। किर्गिस्तान में राष्ट्रपति पद के चुनाव में सबसे आगे रहे सदर जापारोवा ने चुनावों में बड़ी जीत दर्ज की है। केंद्रीय चुनाव आयोग के अनुसार जापारोवा ने 79% वोट जीते हैं। जापारोवा, जिन्हें इस पद से हटाने के लिए हुए आंदोलनों के समय राष्ट्रवादी जापारोवा जेल से रिहा हुए थे, मतदाताओं द्वारा राष्ट्रपति को और शक्तियां देने के लिए संविधान में बदलाव के जनमत संग्रह को भी मंजूरी मिल गई है। बात किया गया इसमें किर्गिस्तान की, तो किर्गिस्तान की राजधानी है बिश्केक और किर्गिस्तान की मुद्रा है किर्गिस्तानी सोम। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न दिए गए हैं सभी प्रश्न आपके नेक्स्ट एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो हम आशा करते हैं कि सभी प्रश्न आपको समझ पाए होंगे। यदि वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।